हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Kamla's Kitchen में एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे राजस्थान की फेमस सांगरी की सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और sangri ki sabji अगर हमें अचानक घर में कोई आ जाए या फिर अचानक कोई सब्ज़ी नहीं हो तो हम sangri ki sabji बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि इनको स्टोर की जाती है। तो ये देखिए, सूखी हुई सांगरी को हमने उबाल लिया है और ये देखिए आप देख पा रहे होंगे, इसके लिए मैंने यहाँ पे दो कटे हुए प्याज लिए हैं और एक कटा हुआ टमाटर लिया है और ये मैंने लहसुन का पेस्ट लिया है। और अब हम सबसे ख़ास मेन चीज़ लेंगे इसके अंदर, ये देखिए मैंने छाछ ली है, आप दही भी ले सकते हो क्योंकि जो सांग और दही से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। और ये मैंने लिए हैं मसाले, तो मसाले मैं आपको बता दूँ बता दूँगी जिस क्वांटिटी में हम इसके अंदर ऐड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये बहुत ही प्यारी सी सिंपल सी sangri ki sabji जो सबको बहुत पसंद होती है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई के अंदर डाल दिया सरसों का तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देते हैं। तो फ्रेंड्स, जो सांगरी होती है ना, उनको गांव में सुखा के रख लिया जाता है और फिर जब ज़रूरत हो और जब भी खाने का मन करे इनको उबाल के और बना लिया जाता है, बहुत टेस्टी बनती है। तो ऑयल हमारा गर्म होने के बाद में मैंने इसके अंदर जीरा डाल दिया और जीरा डालने के बाद में प्याज भी डाल दिया और प्याज का कलर थोड़ा सा हल्का ब्राउन होने देते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे प्याज का कलर अच्छे बिल्कुल मसालेदार और बहुत ही टेस्ट सब्जी बनाएंगे हम यहाँ पे। तो आप हमारा वीडियो में लगातार बने रहें। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे क्या किया है, हल्दी पाउडर डाल दिया है इसके अंदर आधी छोटी चम्मच के करीब और हल्दी पाउडर को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको पका लेंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से। और यदि फ्रेंड्स आप राजस्थान से बिलोंग करते हो तो आपको ज़रूर पता होगा कि सांगरी कैसी हो, आसानी से मिल जाती है। तो ये देखिए हमारा जो हल्दी पाउडर है वो अच्छे से पक चुका है, आप देख पा रहे होंगे। अब हम स्टेप बाय स्टेप इसके अंदर सभी मसाले डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे एक छोटी चम्मच के करीब इसके अंदर डाल देती हूँ लाल मिर्ची पाउडर, एक छोटी चम्मच के करीब डालेंगे इसके अंदर धनिया पाउडर और इन दोनों चीज़ों को भी हम अच्छे से पका देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, दोनों चीज़ों को अच्छे से यहाँ पे गैस का फ्लेम हमें कम ही रखना है, कम फ्लेम पर सभी चीज़ों को पकाना है। अब हम इसके अंदर नमक डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, सभी मसाले हैं वो हमारे पक चुके हैं और अभी हमने इसके अंदर पानी नहीं डाला। सब्जी इसी से टेस्टी बनती है कि बिना पानी के हम इस मसालों को पकाएं और थोड़ा सा पानी डाल के। अब मैंने इसके अंदर थोड़ा सा इसमें मतलब एक चम्मच के करीब लहसुन का और लहसुन के पेस्ट को भी हम पका लेंगे और सभी मसाले पकने के बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे पानी। जितना हमें पानी डालना है आप उतना पानी यहाँ पे डाल दीजिए, बट मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है क्योंकि जो मसाले हैं वो थोड़ा अच्छे और अच्छे तरह से पक जाएं। तो ये देखिए पानी डाल दिया है हमने यहाँ पे और मसाले भी पका लेंगे। अब हम इसके अंदर डालेंगे टमाटर और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, टमाटर हैं वो हमारे भी अच्छे से गल जाएंगे। टमाटर गलने के बाद में हम इसके अंदर उबली हुई सांगरी डालेंगे क्योंकि जो सांगरी है वो तो तैयार ही है हमारी।
और ये देखिए जो टमाटर हैं उनको लगभग एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से पकने देते हैं। उसके बाद में हम डालेंगे इसके अंदर सबसे ख़ास चीज़, सबसे मेन चीज़, और वो है दही या छाछ। तो ये देखिए दही या छाछ डालने के बाद में हम इसको मिक्स करते रहेंगे और इसको मिक्स ही कर, कर, करते रहना है। मतलब कि जब, क्योंकि अगर हम इनको दही या छाछ डाल के और छोड़ देते हैं ना तो क्या होता है कि ये फटने का डर रहता है, फट जाती है और टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो ये देखिए दही या छाछ डालने के बाद में अच्छा सा उबाल आ चुका था और उसके बाद में हम इसके अंदर उबली हुई सांगरी डाल दी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सांगरी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि जो मसाले वगैरह सभी चीज़ें हमारी पहले ही पक चुकी थी और बस अब हमें सांगरी है वो भी उबली हुई है, तो अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सब्ज़ी बनने में, बस फटाफट बन जाएगी एक से दो मिनट में पकाने के बाद, ताकि जो सांगरी के अंदर भी मसाले चले जाएं और बहुत ही टेस्टी हमारी sangri ki sabji बनके रेडी हुई है।
पकाएँगे। क्योंकि जो सांगरी के जो पीस है और उसके अंदर भी थोड़ा।
आप देख पा रहे होंगे बहुत ही टेस्टी और खाने में बहुत ज़्यादा मज़ेदार होती है ये। आपने ज़रूर खाई होगी और अगर नहीं खाई तो आप प्लीज़ बनाइएगा, मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, निकाल देती हूँ। तो ओके फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी और वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में जो घंटे का निशान है उसको ज़रूर दबाना ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसका एक मैसेज आप तक पहुँच जाए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि कैसी लगी आज की मेरी ये सांगरी की recipe. और प्लीज़ आप और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि कैसी लगी। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ अगली वीडियो में एक बार फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।